अमेरिका और china एक जंग में इन्वॉल्व हैं। हाल में ही आपने देखा होगा, अमेरिका ने चाइनीज बैलून को मार गिराया। ये चाइनीज बैलून एक टोही बैलून था जो कि अमेरिका के मिसाइल Technology की फ्रिक्वेंसी की टोह ले रहा था। अब अमेरिका ने तो गिरा दिया मार के इसको, लेकिन अमेरिका और china और भी कई जगह पर जंग में इन्वॉल्व हैं जो कि दिखाई नहीं देता, वो है जंग microchip के ऊपर। अमेरिका china एक दूसरे को पीछे छोड़ना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए उसे microchip की जरूरत है। आप सोच रहे होंगे ये microchip इतना इंपॉर्टेंट क्यों है कि जिसके लिए ये दोनों जंग भी लड़ रहे हैं जो दिखाई नहीं देता, और microchip इकोनॉमी को, microchip साइंस एंड Technology को, microchip मिलिट्री को, हर चीज को चलाता है। आप थोड़ा सा अपने आसपास देखो, हमारी जिंदगी, इवन आप मुझे यूट्यूब पे सुन पा रहे हैं ये microchip की वजह से। आपका मोबाइल फोन, आपकी स्मार्ट वॉच, आपके टेलीविजन, आपकी कार, मिसाइल, ड्रोन, बहुत कुछ है जो microchip चलाता है। यानी कि आजकल के संसार में microchip हर चीज को चला रहा है और china और अमेरिका इसी microchip में आगे बढ़ना चाहते हैं। अब सवाल आता है कि microchip है क्या? तो हम 1959 में चलते हैं पहले, फिर समझ में आएगा। अब कंप्यूटर आ चुके थे मॉडर्न, और ये मॉडर्न कंप्यूटर करते क्या थे? Advanced calculating. इसके लिए बहुत सारे तारों का एक गुंजल होता था जो एक दूसरे को इलेक्ट्रिक पल्स छोड़ रहे होते हैं। अब इंजीनियर चाहते थे इन तारों के गुंजल से निजात। फिर अमेरिका के दो साइंटिस्टों ने, जो कि अलग-अलग कंपनियों में काम कर रहे थे, उन्होंने ट्रांजिस्टर्स बनाया। लेकिन ये ट्रांजिस्टर्स भी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड थे, थोड़ा बिग साइज में थे। अब उसके बाद दौर आया microchip का। Microchip होता क्या है? Microchip एक तरह का इंटीग्रेटेड सर्किट होता है जिसपे बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स लगे होते हैं। और ये ट्रांजिस्टर्स करते क्या हैं? ये ट्रांजिस्टर्स बस ऑन ऑफ का काम करते हैं। ऑन ऑफ यानी कि अगर ऑन हो रहा है तो जीरो, ऑफ हो रहा है तो वन, यानी कि एक तरह का ये इंपल्स देते हैं। जो ट्रांजिस्टर्स हैं और छोटे होने शुरू हुए। कैसे? With discovery of silicon. जो सिलिकॉन होता है ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, लेकिन जब इसमें किसी और धातु को मिला दिया जाता है, जैसे फास्फोरस मिला दिया जाए, तो ये semiconductor बन जाता है, जो कि एग्जैक्टली जितना हमें बिजली चाहिए होती है उतने बिजली को वो फ्लो करता है। बस शुरू में क्या हुआ, एक चिप पर चार ट्रांजिस्टर्स, लेकिन हर साल इनकी संख्या दुगनी हो गई। इंटेल के फाउंडर गॉर्डन मोरे ने कहा था हर वर्ष इन चिप के कैलकुलेशन की जो पावर है डबल हो जाएगी। और आज इन सिलिकॉन chips पर लगभग बिलियन ट्रांजिस्टर्स आने लगे हैं, यानी कि अब हम नैनोमीटर के दौर में हैं। नैनोमीटर मतलब अब बिलियन ऑफ समथिंग, यानी कि अब ट्रांजिस्टर्स जो हैं वो नैनो स्केल के बनने लगे हैं। नैनो स्केल, आप सोचो कि हमारे जो हेयर है वो 80,000 नैनोमीटर का है और जो ये ट्रांजिस्टर बन रहे हैं ये 2 नैनोमीटर का है। अब सोचो 4 ट्रांजिस्टर कहां शुरू में बने, एक चिप पर, और अब 1 बिलियन ट्रांजिस्टर्स एक चिप पर, जो कि एक पैटर्न बनाते हैं हमारे दिमाग की तरह। और जिस तरह से हमारा दिमाग लॉजिकल रीजनिंग करके कैलकुलेशन करता है, उसी तरह से ये माइक्रोचिप कैलकुलेशन कर रहे हैं। बस रिवोल्यूशन आ गया। अमेरिका को पता चल गया कि ये कंप्यूटिंग जो है ताकत है। वर्ल्ड वॉर टू के दौरान अमेरिका ने इस ताकत को पहचान लिया। अमेरिका ने इस कंप्यूटर कंप्यूटिंग का इस्तेमाल करके सबमरीन्स के लोकेशन, उनकी कोडिंग्स को डिकोड करना शुरू कर दिया और वाकई ऐसा हुआ भी। बस उसके बाद जब ये microchips और बड़े स्केल पे आने लगे तो फिर नासा ने चांद पे जाने का सपना दिखा, कई तरह के रॉकेट्स बने, मिसाइल सिस्टम बने, अमेरिका हर फील्ड में आगे लगने लगा। और ये माइक्रोचिप लगभग हर चीज में इस्तेमाल हो रही है। ये हमारी इकॉनमी, हमारे मिलिट्री सबको चला रही है। इवन माइक्रोचिप geopolitical power का बेस बन गया। और रशियन यूक्रेनियन वॉर से तो साबित हो गया कि जो ट्रेडिशनल कन्वेंशनल वॉरफेयर के मेथड थे अब वो कामयाब नहीं है, वो काम नहीं कर रहे। ड्रोन Technology ज्यादा एडवांस है और ड्रोन में क्या यूज होगा? चिप। बिल्कुल सही सुना आपने, माइक्रोचिप। तो जो माइक्रोचिप में लीडर होगा वो वर्ल्ड को आने वाले जमाने में कंट्रोल करेगा। बस यहीं पे झगड़ा शुरू होता है। हुआ क्या, जब ये चिप बनने शुरू हुए तो ये सब इन चिप का डिजाइन, इन चिप की मैन्युफैक्चर और इन चिप का असेंबली जो अलग-अलग प्रोडक्ट्स में होनी वो सब अमेरिका में होती थी। ये जो चिप जहां बनते हैं उन्हें फैब कहते हैं, नॉर्मल मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज नहीं, फैब्स। इन फैब्स में माइक्रोचिप बनाए जाते हैं। आप अगर इन फैब को अंदर देखोगे तो जिस तरह से यहां पर सफाई का ध्यान रखा जाता है वो आपको लगेगा जैसे ओपन हार्ट सर्जरी जहां होती है वैसा, क्योंकि एक छोटा सा डस्ट भी इस माइक्रोचिप को डिसफंक्शनल कर सकता है, बेकार बना सकता है। अब अमेरिकन कंपनियां तो डिजाइन करती थी, मैन्युफैक्चर करती थी, असेंबल करती थी, लेकिन ये जो फैब्स को चलाने का जो खर्चा आ रहा था वो बहुत ज्यादा था, ह्यूज। अमेरिकन कंपनीज इससे परेशान थी। धीरे-धीरे जापान ने भी इन चिप्स को बनाना शुरू कर दिया और जापान सस्ते दामों पर इन microchips को बनाने लगा। जापान भी आगे निकल रहा था। तभी अमेरिका ने देखा कि चिप बहुत ही क्रिटिकल है, जियोपॉलिटिकल पार्ट है, मिलिट्री का सोर्स है, तो उन्होंने जापान पे चिप ट्रेड करने की बंदिशें लगा दी।
हंड्रेड टाइम जापानीज चिप्स पर टैक्स लगा दिया, इस तरह से स्लो डाउन किया। तभी ताइवानीज आए। ताइवानीज जो कि अमेरिका के चिप इंडस्ट्रीज में काम करते थे, वापस ताइवानीज कंपनियों ने उनको अपने देश बुलाया और वहां पर चिप मैन्युफैक्चरिंग शुरू की। ताइवानीज ने सोचा कि हम जापानीज की तरह अमेरिका को कंपटीशन नहीं देंगे, बल्कि हम अमेरिका को एज ए फ्रेंडशिप लेकर डेवलप करेंगे, अमेरिका को सपोर्ट करेंगे उनके चिप इंडस्ट्री में। ताइवानीज गवर्नमेंट ने जो लोग अमेरिकन चिप इंडस्ट्री में काम करते थे ह्यूज सैलरी देकर वापस बुलाया और Taiwanese chip manufacturing company TSMC तैयार हुई। ये tsmc ने क्या करना शुरू किया, चिप जो अमेरिका में डिजाइन होता था उसे इन्होंने मैन्युफैक्चर करना शुरू किया और असेंबली अगेन अमेरिका में होने लगी। धीरे धीरे जो चिप का डिजाइन अमेरिका में, उसकी असेंबली china में होने लगी। अब china अपनी रिक्वायरमेंट का 40% taiwan से मंगाने लगा और taiwan वर्ल्ड का 90% के करीब चिप बनाने लगा। इस तरह से ये जो ग्लोबलाइज्ड इकॉनमी है आपस में डिपेंडेंट हो गई। जापान एक तरफ केमिकल प्रोवाइड करता था, अमेरिका एक तरफ डिजाइन प्रोवाइड करता है, नीदरलैंड इन चिप्स को जोड़ने वाला जो लेजर है वो प्रोवाइड करता था। तभी china ने रियलाइज किया कि वो ताइवानी उस पर डिपेंडेंट है और अमेरिका कभी भी चिप की जो सेलिंग है china में बंद कर सकता है और फिर china में प्रॉब्लम हो जाएगी। china अपने इस स्ट्रेटेजिक मिस्टेक को सुलझाना चाहता है। china ने अमेरिकन कंपनियों को लालच दिया और वहां से चिप डिजाइन करने की Technology खरीदना शुरू किया और अमेरिकन्स ने भी खुशी-खुशी चाइनीज को ये Technology बेचना शुरू कर दिया। अमेरिकन्स ने नीदरलैंड से भी जो लेजर मशीन चाहिए चिप को जोड़ने के लिए वो खरीद ली, वो Technology अपने यहाँ इजाद कर ली। अब china डिजाइन भी कर रहा है, मैन्युफैक्चर भी कर रहा है और असेंबल भी कर रहा है। तभी china ने हाइपरसोनिक मिसाइल Technology टेस्ट कर लिया, जिस पर अभी अमेरिका काम कर रहा था। अमेरिका कई साल पीछे था इस पे। अमेरिका ने अब चाइनीज कंपनियों पे शिकंजा कसना शुरू किया। अमेरिका ने चिप के एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी china के लिए। धीरे-धीरे अमेरिका ने और भी कई देशों से मिलकर, जैसे कि ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है, उन्होंने नीदरलैंड, जापान से एक एग्रीमेंट किया कि china को चिप Technology नहीं बेचना। इसका असर यह हुआ कि china के जो semiconductor एसोसिएशन है उन्होंने एक बयान जारी किया कि china के ऊपर जो ये पाबंदी है अमेरिका मिलकर जो लगा रहा है, इससे चाइनीज इंडस्ट्री तो तबाह हो रही है, बाकी वर्ल्ड की इकोनॉमी पे भी इसका असर होगा। इसका असर तो होना ही था। इवन china के कई चिप मेकर्स ने अपने एक्सपेंशन प्लान को रोक दिया। उसमें से एक है यांगजी, जो मेमोरी कार्ड बनाते हैं। उन्होंने एक अपना एक्सपेंशन प्लांट बनाना था, उस पर ब्रेक लगा दी। और भी चाइनीज कंपनियों पे इसका असर हुआ।
उधर इंडिया ने भी अब इस बहती गंगा में हाथ धोने का फैसला किया है। इंडिया ने भी semiconductor मैन्युफैक्चर की पॉलिसी तैयार कर ली और वर्ल्ड के चिप मैन्युफैक्चरर्स को अपने यहां अट्रैक्ट करने के लिए उन्होंने बिलियंस ऑफ डॉलर इस पे खर्च करने की बात कही है। और इसी के फील्ड में फॉक्सकॉन, जो कि एक ताइवानीज कंपनी है, एप्पल के फोन की असेंबली करती है, उन्होंने 19 बिलियन का semiconductor प्लांट गुजरात में लगाने का फैसला किया है वेदांता कंपनी से मिलकर। उधर टाटा ने भी अनाउंस किया है कि वो भी चिप इंडस्ट्री में आएंगे और भी कई कंपनियां हैं जो चिप इंडस्ट्री में आने जा रही हैं। लेकिन ये इतना आसान भी नहीं है, बहुत सारे चैलेंजेस हैं। सबसे बड़ी बात है, दुनिया में सिर्फ 100 ही डिजाइनर्स हैं जो चिप को डिजाइन करते हैं, यानी कि भारत में सुपर टैलेंटेड लोग जो इस चिप को डिजाइन करते हैं उनकी कमी है। दूसरी तरफ इस फैब्स को बनाने में जो वक्त लगता है वो काफी लगता है, तो कंपनियों को शुरू-शुरू में काफी घाटा सहना पड़ सकता है और कई तरह के ऑब्स्टेकल फेस करने पड़ेंगे। जैसे कि इंडिया में रेयर अर्थ मिनरल्स है नहीं, जो कि चिप बनाने के लिए काफी जरूरी है, वो तो china में है या बाकी देशों में। हालांकि इसको काउंटर करने के लिए इंडिया ने अफ्रीकन देश और साउथ अमेरिकन देशों से, जहां पर रेयर रॉ मटेरियल ज्यादा मिलता है, उनसे टाई अप करना शुरू किया है। इंडिया अमेरिकन और china के झगड़े का और भी कई तरह से फायदा उठा रहा है। उन्होंने अमेरिकन कंपनियों को कन्विंस करने की कोशिश की है और अपने यहां इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश की है। फ्रेंड्स, ये एनालिसिस कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। Thank you.